एक गांव में एक बूढ़ी अम्मा रहती थी। वह अकेली थी, उसके आगे पीछे कोई नहीं था।
तो दोस्तों आपने YouTube पर इस तरह की काफ़ी सारी story video देखी होगी। अगर आप भी इसी तरह की story video बनाना चाहते हैं तो आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप इस तरह की story video kaise क्रिएट कर सकते हो और आपको इस तरह की अनलिमिटेड story कहां पर मिलेगी और आपको किस तरह से उसमें वॉइस ओवर करना है। और काफ़ी सारे लोगों के मन में डाउट होता है कि इस तरह के चैनल मोनेटाइज होते हैं या नहीं। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर एक चैनल दिखा देता हूँ जो कि इसी तरह की story video बनाती है और वो चैनल ईजिली मोनेटाइज हो चुका है। जैसे मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर इस चैनल को देख सकते हो, ये अपने चैनल पर इसी तरह की story video अपलोड करती है और ये चैनल ईजीली मोनेटाइज हो चुका है। और आप इनके व्यूज़ देख सकते हो कि इनकी video पर कितने ज़्यादा व्यूज़ आ रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर एक प्रूफ दिखा देता हूँ कि इनका चैनल मोनेटाइज है या नहीं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इनके चैनल में आपको यहाँ पर सुपर thanks वाला फीचर दिखाई दे रहा होगा और ये फीचर आपके चैनल पर तभी इनेबल होता है जब आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो जाता है। तो आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप इस तरह की story video kaise क्रिएट कर सकते हो। तो मैं आपको यहाँ पर ओल्ड मदर वाली story video क्रिएट करके दिखाऊंगा। तो आप जिस भी तरह की story video क्रिएट करना चाहते हैं आप उस तरह की story video क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको गूगल पर जाना है और गूगल पर जाने के बाद आपको अपनी story से रिलेटेड कोई भी एक फ़ोटो डाउनलोड कर लेनी है। जैसे मान लो मैं ओल्ड मदर वाली story video बनाना चाहता हूँ तो मैं ओल्ड मदर से रिलेटेड यहाँ से कोई भी एक फ़ोटो डाउनलोड कर लेता हूँ। तो फोटो कहाँ से डाउनलोड करनी है आपको ध्यान से देख लेना है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर सर्च करना है पिक्साबाई डॉट कॉम। तो चलिए मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ। और इसके बाद आपको यहाँ पर पिक्साबाई डॉट कॉम नाम से एक वेबसाइट दिखाई देगी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो आप जिस भी टाइप की फ़ोटो डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको उसका नाम लिखकर सर्च कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ ओल्ड वुमेन। और इसके बाद आपको यहाँ पर काफ़ी सारी फ़ोटो दिखाई देगी। तो आप यहाँ से कोई भी फ़ोटो डाउनलोड कर सकते हैं। ये सभी फ़ोटो कॉपीराइट फ्री हैं, तो आप इनको डाउनलोड कर सकते हो। जैसे मान लो मैं यहाँ से कोई भी एक फ़ोटो डाउनलोड कर लेता हूँ। जैसे मान लो मैं यहाँ से ये वाली फ़ोटो डाउनलोड कर लेता हूँ। तो फ़ोटो डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, आपको story चाहिए। तो मैं आपको बताऊंगा कि आपको अनलिमिटेड हिंदी story कहाँ पर मिलेगी। तो इसके लिए आपको गूगल पर जाना है और गूगल पर जाने के बाद आपको जिस भी टाइप की story video चाहिए तो यहाँ पर आपको उसका नाम लिखकर सर्च कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ ओल्ड मदर हिंदी story. तो इसी तरह से आप जिस भी टाइप की story video बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको उसका नाम लिखकर सर्च कर लेना है। और इसके बाद आपको यहाँ पर काफ़ी सारी वेबसाइट दिखाई देगी। तो यहाँ से आपको किसी भी वेबसाइट में चले जाना है। जैसे मैं यहाँ से इस वाली वेबसाइट में चला जाता हूँ। और इसके बाद आपको क्या करना है, आपको इस story को यहाँ से कॉपी कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ से इस story को कॉपी कर लेता हूँ।
और story कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, आपको kinemaster में जाना है और वहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आपको story video kaise क्रिएट करनी है और किस तरह से वॉइस ओवर करना है और किस तरह से एडिटिंग करनी है। तो चलिए मैं अपना kinemaster ओपन कर लेता हूँ। और kinemaster में जाने के बाद आपको प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और इसके बाद आपको यहाँ से सिक्सटीन इज टू नाइन का रेशो ले लेना है। और इसके बाद आपको यहाँ से मीडिया वाले ऑप्शन में जाना है और मीडिया वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ से बैकग्राउंड में जाना है और बैकग्राउंड में जाने के बाद आपको यहाँ से कोई भी एक बैकग्राउंड ले लेना है। जैसे मान लो मैं यहाँ से वाइट वाला बैकग्राउंड ले लेता हूँ और इसके बाद ओके पे क्लिक कर देता हूँ। और इसके बाद आपको क्या करना है, आप जितनी लंबी story video बनाना चाहते हैं तो इस बैकग्राउंड की लेंथ आपको उतने मिनट तक बढ़ा देनी है। जैसे मान लो मैं एक मिनट की story video बनाना चाहता हूँ तो मैं इस बैकग्राउंड की लेंथ एक मिनट तक बढ़ा देता हूँ। और इसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपको यहाँ से लेयर वाले ऑप्शन में जाना है और इसके बाद आपको यहाँ से मीडिया में जाना है। और मीडिया में जाने के बाद आपको क्या करना है, आपने जिस भी फ़ोटो को डाउनलोड किया है तो उस फोटो को आपको यहाँ से ले लेना है। तो चलिए मैं यहाँ से ओल्ड मदर वाली फ़ोटो को ले लेता हूँ। और इसके बाद आपको इस फोटो को जूम कर लेना है और जूम करने के बाद आपको यहाँ पर इस तरह से सेट कर देना है। और इसके बाद आपको इस फोटो की लेंथ भी इस बैकग्राउंड के बराबर कर देनी है। तो चलिए मैं इस फोटो की लेंथ भी इस बैकग्राउंड के बराबर कर देता हूँ। और इसके बाद ओके पे क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपको क्या करना है, आपको इसमें अपनी story ऐड कर देनी है। तो story कैसे ऐड करनी है, इसके लिए आपको लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपको यहाँ से टेक्स्ट वाले ऑप्शन में जाना है। और इसमें जाने के बाद आपने जिस भी story को कॉपी किया है तो उस story को आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपनी story को पेस्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये story आपको यहाँ पर इस तरह से लंबी लंबी लाइनों में दिखाई दे रही होगी। तो सबसे पहले आपको इसको छोटी छोटी लाइनों में कन्वर्ट कर लेना है। तो चलिए मैं इसको छोटी छोटी लाइनों में कन्वर्ट कर लेता हूँ। तो इसी तरह से आपको भी अपनी story को इस तरह से छोटी छोटी लाइनों में कन्वर्ट कर लेना है। और इसके बाद आपको यहाँ से ओके पे क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर हमारी story आ चुकी है। तो यहाँ से आप इसमें फ़ॉन्ट ऐड कर सकते हो और यहाँ से आप अपनी story में कलर ऐड कर सकते हो। तो चलिए मैं अपनी story में फ़ॉन्ट और कलर ऐड कर लेता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ से फ़ॉन्ट ऐड कर लेता हूँ और इसके बाद मैं यहाँ से इस story में कोई भी कलर ऐड कर लेता हूँ। जैसे मैं यहाँ से ब्लैक कलर ऐड कर लेता हूँ और इसके बाद ओके पे क्लिक कर देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस story में कलर और फ़ॉन्ट ऐड हो चुका है। तो आपको इस story की लेंथ भी इस बैकग्राउंड के बराबर कर देनी है। तो चलिए मैं इस story की लेंथ भी इस बैकग्राउंड के बराबर कर देता हूँ और इसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। दोस्तों इतना काम कंप्लीट करने के बाद आपको क्या करना है, आपको अपनी story को इस तरह से ऊपर की तरफ चलाना है। तो ऊपर की तरफ कैसे चलेगी वो आपको ध्यान से देख लेना है, तभी आपको समझ आएगा। तो इसके लिए आपको अपनी story पे क्लिक कर देना है और इस पे क्लिक करने के बाद आपको अपनी story को इस तरह से सबसे नीचे ले जाना है।
और इसके बाद आपको यहाँ पर की वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, आपकी story जहाँ पर भी एंड हो रही है आपको वहाँ पर जाना है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं ये story यहाँ पर एंड हो रही है, तो यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना है, आपको अपनी story को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। तो चलिए मैं अपनी story को इस तरह से ऊपर की तरफ स्क्रॉल कर लेता हूँ। और इसके बाद आपको फिर से की वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। और ओके पे क्लिक करने के बाद आपकी story ऊपर की तरफ चलती हुई दिखाई देगी। तो चलिए मैं आपको इस story को प्ले करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये story आपको यहाँ पर इस तरह से ऊपर की तरफ चलती हुई दिखाई दे रही होगी और आप इसको ईजिली पढ़ सकते हो। तो अब बात करते हैं कि आपको इसमें वॉइस ओवर कैसे करना है। तो वॉइस ओवर करने के लिए आपको यहाँ पर वॉइस वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपको अलाउ पे क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर स्टार्ट वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आपको स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। और स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद आपको इस story को पढ़ना है और उसके बाद आपकी जो वॉइस है वो आपकी story में ऐड हो जाएगी। तो चलिए मैं आपको इसमें वॉइस ओवर करके दिखा देता हूँ कि आपको अपनी story में किस तरह से वॉइस ओवर करना है। एक माँ जो अपने बच्चे के बचपन से हज़ारों सपने देखती है, उसकी शादी का वो सपना उस पल में टूट गया जब उसकी बहू ने उसे माँ की बजाय नौकर की तरह पुकारा। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस story में मेरी वॉइस ऐड हो चुकी है। तो अब मैं आपको इस story को प्ले करके दिखा देता हूँ कि हमारी story किस तरह की बनी है। एक माँ जो अपने बच्चे के बचपन से हज़ारों सपने देखती है, उसकी शादी का वो सपना उस पल में टूट गया जब उसकी बहू ने उसे माँ की बजाय नौकर की तरह पुकारा। तो दोस्तों अपनी story में वॉइस ओवर करने के बाद आपको क्या करना है, आपको अपनी story में एक सैड सा बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड कर देना है ताकि आपकी story सुनने में और ज़्यादा अच्छी लगे। तो बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड करने के लिए आपको ऑडियो वाले ऑप्शन में जाना है और इसके बाद आपके mobile में जितनी भी ऑडियो सॉन्ग या म्यूजिक होंगे तो वो सभी आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। तो आप जिस भी सॉन्ग को या फिर जिस भी म्यूजिक को अपनी story में ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको उस म्यूजिक को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं यहाँ से कोई भी एक बैकग्राउंड म्यूजिक ले लेता हूँ और इसके बाद प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ से ओके पे क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारी story में बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड हो चुका है और आपने यहाँ पर जो भी बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड किया है तो इसकी वॉइस को आपको कम कर देना है ताकि आपने इसमें जो कुछ बोला है तो आपकी आवाज़ बिल्कुल क्लियर सुनाई दे सके। तो बैकग्राउंड म्यूजिक की वॉइस को कम करने के लिए आपको क्या करना है, आपको अपने बैकग्राउंड म्यूजिक पे क्लिक कर देना है और इसके बाद यहाँ से वॉल्यूम वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ से अपने बैकग्राउंड म्यूजिक की वॉइस को कम कर देना है और इसके बाद आपको फिर से ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो इतना काम करने के बाद आपको क्या करना है, आपको अपनी story में अपने चैनल का लोगो ऐड कर देना है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि hania voice ने अपनी story में अपने चैनल का लोगो ऐड किया हुआ है, तो आपको भी इसी तरह से अपनी story में अपने चैनल का लोगो ऐड कर देना है। तो चैनल का लोगो ऐड करने के लिए आपको लेयर वाले ऑप्शन में जाना है और इसके बाद यहाँ से मीडिया वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ से आपको अपने चैनल का लोगो ले लेना है। तो चलिए मैं यहाँ से अपने चैनल का लोगो ले लेता हूँ और इसके बाद आपको अपने चैनल के लोगो को यहाँ पर इस तरह से सेट कर देना है।
और इसके बाद आपको यहाँ पर ओपेसिटी वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आपको ओपेसिटी पे क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से इसकी ओपेसिटी को इस तरह से कम कर देना है। और इसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, आपने यहाँ पर जो भी लोगो ऐड किया है तो इसकी लेंथ भी आपको इस बैकग्राउंड के बराबर कर देनी है। तो चलिए मैं इसकी लेंथ भी इस बैकग्राउंड के बराबर कर देता हूँ। तो दोस्तों इतना काम कंप्लीट करने के बाद आपकी story video बनकर तैयार हो जाएगी और आप इसको अपनी गैलरी में सेव कर सकते हो और उसके बाद आप इसको अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर सकते हो। तो गैलरी में सेव करने के लिए आपको यहाँ पर सेव वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और इसके बाद आप इस वीडियो को जिस भी क्वालिटी में सेव करना चाहते हैं तो आप यहाँ से उस क्वालिटी में सेव कर सकते हैं। और उसके बाद आप इस वीडियो को अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर सकते हैं। और इस तरह के चैनल बहुत जल्दी मोनेटाइज हो जाते हैं क्योंकि इस तरह के चैनल में बहुत कम कंपटीशन होता है, लेकिन इनको देखने और सुनने वाले लोग बहुत ज़्यादा होते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।